अब जबकि UPSC Prelims 2022 में केवल और केवल 140 दिन बचे हुए हैं, तो लगातार आप लोगों के मैसेज आना शुरू हो चुके हैं कि किस प्रकार से हम लोग इन अपकमिंग 140 दिन में अपने सिलेबस को, जो हमारे कोर एस्पेक्ट्स हैं, उनको कैसे हम लोग कवर कर सकते हैं ताकि UPSC का Prelims निकल जाए। और क्या ये पॉसिबल है कि इन 140 दिनों में लगभग जो 140 दिन बचे हुए हैं उनमें UPSC का Prelims क्वालिफाई हो सकता है? तो आपके मन में भी ये डाउट होगा अगर UPSC का Prelims क्वालिफाई हो सकता है या नहीं हो सकता है। तो पहले तो मैं ये कहूँगा, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन मा कर्मफल हेतुर्भो मा ते संगोस्व कर्मणि। गीता में कहा है, तो कर्म करिए, फल की इच्छा मत रखिए। और मैं ये एश्योर करना चाहूँगा कि हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, अगर right strategy, right time table और राइट अप्रोच लगाई जाए तो डेफिनेटली इट्स पॉसिबल। और किया है लोगों ने, आप भी कर सकते हैं, बट आपके पास राइट ओरिएंटेशन होना चाहिए। अगर नहीं है तो ये वीडियो देख लीजिए, एक मोटा मोटा अंदाज़ा लग जाएगा। टाइम टेबल वैसे तो हम आपको दे रहे हैं, बट इसको आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं अपने टाइम टेबल के अकॉर्डिंग। तो सबसे पहले तो मोटिवेशन के लिए देख लीजिए, यहाँ पे नाम है UPSC 2020 से लेके सारे टॉपर्स के। तो हो सकता है कल को आपका नाम प्रदीप सिंह की जगह हो, अनुदीप दुरीशेट्टी की जगह हो, या टीना डाबी की जगह हो, या फिर जुनैद अहमद की जगह हो। तो जो भी लोग ये सोच रहे हैं कि उनका नाम यहाँ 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 कहीं भी है इस लिस्ट के अंदर, तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में अपना नाम ज़रूर लिख दें ताकि हमें पता चल जाए कि कितने लोगों के नाम 2022 की लिस्ट में आ रहा है। और कमेंट करना कंपलसरी है। तो एक मोटा मोटा अंदाज़ा लगाते हैं पहले कि जो फॉर्म का फिलअप रेशियो है और एक्चुअल चीज़ें हैं उनमें क्या डिफरेंस है। देखिए, number of candidates filing prelims, मतलब जिन्होंने Prelims भरा है, और number of candidates appearing in prelims वो काफ़ी कम है। 2019 का एग्जांपल हम लोग लेंगे, 8 लाख लोगों ने फॉर्म भरा, चार लाख तिरानबे अप्रॉक्स 5 लाख लोगों ने Prelims दिया, जिसमें से क्वालिफाई हुए around eleven thousand, around eleven thousand one hundred eighty five, we can take it around twelve thousand approximate, but it is not twelve thousand. तो यहाँ पर मेंस क्वालिफाई, प्री क्वालिफाई होके मेंस में आए 12,000। अब यहाँ से देखते हैं कि जो मेंस में क्वालिफाई हुए उनमें से लगभग केवल और केवल 2,000 बच्चे ही क्वालिफाई कर पाए UPSC का मेंस और गए आगे के राउंड में, जो कि फर्दर इंटरव्यू का राउंड होगा। इसके बाद जो इंटरव्यू में अपीयर हुए 2000 से 3000 बच्चे, उनमें से केवल और केवल eight ninety six, eight ninety six कितना कम रेशियो है, उनको मिलेंगी UPSC की सिविल सर्विसेज exam की विभिन्न पोस्ट, IAS, IPS, IFS, IRS, IRTS और जितनी भी पोस्ट हैं वो उनको मिलेंगी। तो सोच लीजिए सिलेक्शन रेशियो कितना है। आप बात करेंगे सिलेक्शन रेशियो 1% है, तो क्या वो 1% में आप हैं? जी हाँ, बिल्कुल हैं। कैसे? अगर आप कंटिन्यूअस हैं, आप कंसिस्टेंट हैं, अगर आप चीज़ों को ढंग से कर रहे हैं, आपके बड़े रूटीन वाला टाइम टेबल है और उस रूटीन को आप फॉलो कर रहे हैं, टारगेट्स हैं, उन टारगेट्स को आप अचीव कर रहे हैं, तो आप क्वालिफाई कर रहे हैं। तो अब सवाल आता है कि सर ये सब चीज़ें तो हमारे पास नहीं है।
अगर नहीं है तो इस वीडियो को देखिए, सारे सॉल्यूशन मिलेंगे और अंत तक बने रहिए। कोई भी जंग में जाने से पहले वो कहते हैं you should know the structure of war. आपको याद होगा कि अभिमन्यु चक्रव्यूह में गया था। अभिमन्यु को पता तो था कि रास्ता कहाँ से है, बट अभिमन्यु को अंदर जाने का रास्ता पता था, उसको बाहर आने का रास्ता पता नहीं था, तो वो अंदर चक्रव्यूह के अंदर फंस गया। तो बिफोर गोइंग और before starting for any exam you should know the structure of exam, you should know कितनी बुक्स पढ़नी है, कैसे पढ़नी है, कहाँ से हम लोगों को कवर करनी है, कैसे करनी है। तो मोटा मोटा एक चीज़ों का अंदाज़ा लगाते हैं और पर्टिकुलर पेज वाइज पर्टिकुलर एक एक चीज़ों को देखते हुए हम लोग अंदाज़ा लगाते हैं। तो एम लक्ष्मीकांत के 940 चैप्टर हैं, 940 पेजेस हैं और चौरासी चैप्टर हैं, ठीक है। अपेंडिक्स को हम इंक्लूड कर रहे हैं, अस्सी चैप्टर हैं वैसे तो चौरासी मान लेते हैं अपेंडिक्स इंक्लूड करके। आप लोगों में से किसी ने भी ये चीज़ नहीं करी है अभी तक, तो आपको सबसे पहले ऐसी एक टाइमलाइन बनानी पड़ेगी। तो उसमें से आउट ऑफ अगर हम मान लें कि 940 पेज हैं, एक सबसे जो निम्न कैटेगरी का व्यक्ति होगा ना, उसकी रीडिंग स्पीड होगी 30 पेज पर आवर। तो आपके अगर हम और चीज़ों को भी इंक्लूड कर ले तो लगभग 1590 पेजेस हो जाते हैं। अब इन 1590 पेजेस को अगर 30 पेज पर आवर की स्पीड से आप पढ़ेंगे ना, तो लगभग ती तिरपन घंटों में आप लोग कवर कर लेंगे। और ये तिरपन में भी अगर आप 12 घंटे पर डे आपको अब पढ़ना ही पढ़ना है आज से, अगर जिसने कुछ नहीं पढ़ा है उसे 12 घंटे पर डे पढ़ना ही पढ़ना है, तो बारह घंटे पर डे तिरपन घंटे अगर आप लोग डिवाइड करें तो लगभग पाँच दिन होते हैं। मगर हम मान के चल रहे हैं कि आपको 10 से 20 दिन, 30 दिन मान लीजिए मैक्सिमम पॉलिटी कवर करने में लगेंगे, ठीक है। आप साइंस एंड टेक पे आ जाते हैं। साइंस एंड टेक में क्या होगा, साइंस एंड टेक में देखिए चीज़ें काफ़ी ज़्यादा करंट अफेयर्स बेस्ड हैं। तो मान लीजिए कि 300 पेजेस आपके साइंस एंड टेक के हैं और 100 पेज आपके अपने कोचिंग के नोट्स हैं, तो 400 पेज मान लीजिए। 400 पेज 30 पेज पर आवर की स्पीड से आप लगाएंगे तो लगभग 15 दिन के आसपास मान लीजिए। तो इस तरीके से आपको अप्रोक्सीमेट डे लगेंगे पाँच। अब इन्वायरमेंट पे आ जाते हैं, 300 पेज शंकर IAS के plus previous year question, NCERT biology के 200, NCERT eleven twelfth के कुछ चैप्टर्स हैं 100 पेज, कोचिंग के नोट्स, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगभग 100, टोटल हो गया 700 पेजेस का माल यहाँ पर। तो इसको कवर करने में 30 पेज पर आवर की स्पीड से 12 घंटे डेली, तो 25 घंटे लगभग, मतलब 30 पेज पर आवर के हिसाब से ये लगेंगे 25 घंटे, और 12 घंटे पर आवर की स्पीड से 12 हमारा लगभग तीन दिन मान लेते हैं, मगर फिर भी हम मैक्सिमम बोल रहे हैं 10 दिन, ठीक है। अब आगे और बढ़ते हैं। ऐसा एक फ्रेमवर्क टाइमलाइन हमारे दिमाग में क्लियर होनी चाहिए किसी भी एग्जाम को लेकर। कि इकोनॉमी की बात कर लेते हैं। इकोनॉमी में अगर हम नोट्स की बात करें तो लगभग 800 हमारे पास 800 पेजेस हैं इकोनॉमिक सर्वे, बजट और इसको लेके एनसीईआरटी क्लास अगर नाइन्थ की है इंडियन एग्रीकल्चर वाली तो 200 पेजेस के हो गए, कोचिंग वोचिंग के नोट्स हो गए 100 पेजेस के, और तो कुल मिला के 1100 पन्ने हो गए, जिन्हें 30 पेज पर आवर की स्पीड से अगर आप पढ़ेंगे तो लगभग 40 घंटे लगते हैं। तो अप्रॉक्सीमेट डेज कितने हो गए, हम मान के चल रहे हैं मैक्सिमम 30 दिन हो गए। ज्योग्राफी में देखते हैं आपकी 144 पन्ने हैं, बारह चैप्टर हैं फिजिकल ज्योग्राफी में, ठीक है। ह्यूमन ज्योग्राफी में है 114 पेज, बारह चैप्टर। इकोनॉमिक ज्योग्राफी में एक सौ चौंसठ पेज, तेरह चैप्टर। जीसी लियोंग में you are having 200 pages and 25 chapter. Atlas के एक सौ उनतीस पेज, कोचिंग के सौ सौ पेज, आप मान के चलिए 722 पेजेस टोटल हो गए, 800 पेज मान लीजिए। तो अगर 30 पेज पर आवर की स्पीड से आप डिवाइड करें लगभग 30 घंटे आपको चाहिए। बारह घंटे डेली अगर आप पढ़ लें तो अप्रोक्सीमेट आपको अगर आप डे माने तो लगभग होते तो कम हैं, मगर हम ये कह रहे हैं कि अगर एक घंटा भी आप डेली पढ़ लें तो उस हिसाब से भी आपके मैक्सिमम तीस दिन लगने चाहिए इकोनॉमी कवर होने में। कल्चर को कवर करने में आपको कितना टाइम लगेगा ये देखते हैं। कल्चर में लगभग 260 और प्लस 300 400 पेजेस मान लीजिए आप, 400 पेजेस को आप डिवाइड कीजिए तीन तीस पेज पर आवर की स्पीड से तो लगभग 12, तो अप्रॉक्सीमेट डेज़ हमें हमारे हिसाब से लगने चाहिए सात, मतलब मैक्सिमम डेज़ लगने चाहिए सात एक बार करने में। आप ancient history R S Sharma उठाइए, two fifty three chapter, two fifty three pages, twenty nine chapter. Medieval history Satish Chandra two seventy pages, twenty chapter. Indian freedom struggle spectrum की जो है सोलह सौ पेजेस, इक्कीस चैप्टर। पोस्ट इंडिपेंडेंस हिस्ट्री जो है one seventy two pages, nine chapter. World history Arjun Dev one fifty pages, nine chapter. और कोचिंग के notes plus P Y Q hundred pages क्या अप्रॉक्स हो जाएंगे, यानी कि दो हज़ार पाँच सौ पैंतालीस, सत्ताईस सौ पेजेस मान लीजिए, नब्बे घंटे लगभग लगभग अगर आप बारह पेजेस पर आवर की स्पीड से पढ़ते हैं तो उस हिसाब से उसके बाद अगर बारह घंटे पर आवर की स्पीड से अगर आप पढ़ेंगे तो लगभग बीस दिन मैक्सिमम, हद हो के आपको बीस दिन तीस दिन लगेंगे, इससे ज़्यादा नहीं लगने चाहिए। अब अंतिम में देख लेते हैं करंट अफेयर्स। कितने ही ज़्यादा करंट अफेयर हो तो हज़ार पेजेस से ऊपर नोट्स नहीं होंगे, और बारह घंटे के हिसाब से अगर आप पढ़ें पैंतीस घंटे लगेंगे। अगर आप टेस्ट वगैरह देते हैं मैक्सिमम हज़ार पेजेस, वही पैंतीस घंटे लगेंगे। यहाँ पे देखिए टोटल मटेरियल को समराइज़ कर लेते हैं। टोटल मटेरियल को जब समराइज़ करेंगे नौ हज़ार पाँच सौ पेजेस का मटेरियल बनेगा, जो कि साढ़े तीन सौ घंटे आप के टोटल हो जाएंगे। तीन पेज तीस पेजेस पर आवर की स्पीड से मिनिमम स्पीड है, मतलब मैक्सिमम जो बिल्कुल लुल्ल व्यक्ति होगा उसके लिए भी जो है तीस पेजेस पर आवर की जो है स्पीड मैक्सिमम रहेगी। अब साढ़े तीन सौ घंटे लगभग हैं, बारह घंटे रोज़ के हिसाब से आप माने तो तीस दिन में आपकी फर्स्ट रीडिंग कंप्लीट हो जाएगी। तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट फेज़ आपका क्या है, फर्स्ट फेज़ में आपके तीस दिन में आपका हो गया, सेकंड फेज़ फिर तीस दिन में हो गया, फिर तीस दिन में हो गया। थर्ड फेज़ आप मान के चलिए वही तीस दिन, वही तीस दिन, तो कुल मिला के एक सौ चालीस दिन में तो अगर देखा जाए कि एक सौ चालीस दिन में चार बार सिलेबस रिवाइज हो जाता है, मगर हम कह रहे हैं हम तीन बार रिवाइज करेंगे और तीन बार में ही क्वालिफाई हो जाएगा आदमी। तो पहले जो लोग अभी तक वो होंगे वो सोच वो ये कह रहे होंगे कि नहीं तीन बार नहीं हो सकता और पहली बार में ये, तो मैं ये बोल रहा हूँ कि मैंने पीछे साइंटिफिकली प्रूव कर दिया कि हम तीन बार सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। तीस दिन लग रहे हैं लगभग एक बार पूरा मटेरियल को, मैक्सिमम मटेरियल को कवर करने में तीस दिन लग रहे हैं, घंटों के हिसाब से डिवाइड कर दिया है। अब आप लोग कहेंगे मैकेनिकल है वो खाली रीडिंग है, तो देखिए एप्रीहेंशन एंड कॉम्प्रीहेंशन चीज़ें जो हैं वो तो अलग चीज़ें हैं। आप जो है प्रोकास्टिनेट ना करें, चीज़ों को अब पढ़ना शुरू करें, ज़्यादा सीरियसली पढ़ें तो ही क्वालिफाई होगा, नहीं तो नहीं होगा। अब देखिए, अब आते हैं सीधे सीधे जो हमारा डेली टाइम टेबल रहने वाला है। तो हमने जो टाइम टेबल रखा है वो संडे से रखा है, सोलह जनवरी से। तो सबसे पहले उठाइए पॉलिटी और एनवायरनमेंट पहले, और current affairs के लिए अपने नोट्स देख लीजिए, अगर नहीं है तो AARAMBH सीरीज़ हम लोग रोज़ ही एक वीडियो देंगे कल से, तो उन वीडियोस को आप देखिए, current affairs के नोट्स प्रिपेयर कीजिए। लगभग जो है अगर आप मान के चलें एक दिन के बारह घंटे तो चार सौ अस्सी पेजेस पर डे निपटाएंगे, और उनको पढ़ेंगे ही नहीं, उनको याद भी रखेंगे। कैसे करना है वो अगली वीडियो में बताऊंगा। तो अब इसके बाद वीक वन के टाइम टेबल पे आ जाते हैं सत्रह से बाईस। तो इसमें पॉलिटी और एनवायरनमेंट आपको करना है, current affairs के लिए लेक्चर रेफर करने हैं। तो लगभग दो हज़ार आठ सौ अस्सी पेजेस आप लोग इन बहत्तर घंटों में बारह घंटे पर आवर की स्पीड से छः दिनों तक टू थाउजेंड एट हंड्रेड एट्टी यानी कि थ्री थाउजेंड पेजेस अप्रॉक्स आप लोग कवर कर लेंगे। यहाँ पर संडे का दिन आ गया, यहाँ पे रिवीजन कर लो, जो दो हज़ार आठ सौ अस्सी पेजेस थे उनको डाइजेस्ट कर लो। यहाँ पर वीक टू आ गया चौबीस से उनतीस जनवरी, यहाँ पे भी लक्ष्मीकांत और एनवायरनमेंट प्लस current affair यहाँ पे आपका कवर हो जाना चाहिए। और टोटल वही दो हज़ार आठ सौ अस्सी पेजेस। तो यहाँ पे संडे के दिन तो देखो हमेशा यही रहेगा कि आपका रिवीजन का डे रहेगा। प्लस यहाँ पे एक चीज़ आपको करनी है, सी सेट आपको कंप्लीट करना है, संडेज का संडे, हर संडे आपको सी सेट रखना है, क्योंकि सी सेट ने जो है पिछले बार कई लोगों की नैया डुबाई थी। तो अब देखिए जो जो लोग यहाँ पर देख रहे हैं तो उनको दिख रहा होगा कि वीक थ्री के लिए आपको क्या करना है। वीक थ्री के लिए आपको करना है फिजिकल ज्योग्राफी आपको उठा लेनी है, इकोनॉमिक सर्वे उठा लेना है, एन सी ई आर टी इकोनॉमिक्स उठा लेनी है और इकोनॉमिक्स शुरुआत कर देनी है, प्लस ज्योग्राफी शुरू कर देनी है। तो वीक थ्री में आपको ये हो गया, पूरे पूरे दो हज़ार आठ सौ अस्सी पेजेस यहाँ पे भी कवर होंगे। तो अब आ गया संडे का दिन। संडे के दिन हमेशा revision plus C SAT, revision plus C SAT Sunday के दिन। वीक फोर में आपको Indian geography plus P Y Q plus economics यहाँ पे पूरा पूरा कवर कर लेना है। प्लस current affairs में आपको योजना, economic survey, budget, India year book ये सब निपटा लेनी है।
इस हफ्ते के अंदर। तो ये अगर आपको योजना कुरुक्षेत्र और इंडिया ईयर बुक कवर करनी है तो ये आने वाली वीडियोस में हम लोग कवर करवाएंगे, देखना चाहें तो रेफ़र कर सकते हैं। संडे का जो दिन है वो पूरा पूरा रिवीजन के लिए रहना है। और देखिए हमने अभी तक केवल चार हफ्तों में आपके कितने मेजर सब्जेक्ट्स कवर कर लिए। हमने ज्योग्राफी कर ली, हमने इकोनॉमी कर ली, हमने पॉलिटी कर ली, हमने एनवायरनमेंट कर लिया और C SET plus previous year question हम लोग करते जा रहे हैं। तो जो लोग सोच रहे हैं कि नहीं पॉसिबल है, बिल्कुल पॉसिबल है। चार मेजर सब्जेक्ट चार हफ्तों में कवर कर लिए हैं तो आगे भी पूरे के पूरे सब्जेक्ट्स जो है हम लोग कवर कर लेंगे। अब वीक फाइव पे आते हैं। वीक फाइव में चौदह से उन्नीस फरवरी यहाँ पे मॉडर्न हिस्ट्री राजीव अहीर की आपको रेफ़र करनी है और रिवाइज़ करना है पुराना जितना भी था। तो स्पेक्ट्रम में मैंने बताया था लगभग पंद्रह सौ पन्ने हैं, तो वो पंद्रह सौ पन्ने हम लोग निपटाएंगे। ये यहाँ पे दो हज़ार आठ सौ अस्सी पन्ने आप लोग लगभग जो हमने पीछे हिसाब बताया था वो निपटा लेंगे इस हफ्ते। प्लस संडे को रिवाइज करना है उन्हीं को। अब आगे बढ़ते हुए इसमें ancient history, medieval history, art and culture और मॉडर्न हिस्ट्री का जो बचा हुआ पोर्शन था वो आप लोगों को करना है, क्योंकि दो हज़ार आठ सौ अस्सी पन्ने हम एक हफ़्ते में कवर कर ले रहे हैं तीस तीस पेजेस पर आवर की स्पीड से। तो स्पेक्ट्रम में कितने पन्ने हैं? पंद्रह सौ के आसपास। तो ये तो एक ही हफ्ते में कवर हो जानी चाहिए ना। तो हमें, हम फिर भी बोल रहे हैं कि एक हफ्ते से भी कम समय लगना चाहिए, हम फिर भी बोल रहे हैं कि एक हफ्ते के अंदर इसको कवर कर लेंगे हम लोग, ठीक है। तो हिस्ट्री भी यहाँ पे रिवाइज हो जाएगी, एंशिएंट शुरू हो जाएगा, आर्ट एंड कल्चर शुरू हो जाएगा। अब संडे के दिन वही रिवीजन प्लस सी सेट, तो यहाँ पर तक हमारा हिस्ट्री भी कंप्लीट हो चुका है, आर्ट एंड कल्चर इंक्लूडिंग। अब देखिए वीक सेवन जो है हमारा, वीक सेवन जो अट्ठाईस मार्च से पाँच अट्ठाईस से पाँच मार्च तक चलेगा, अट्ठाईस फरवरी से पाँच मार्च तक चलेगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, क्लास इलेवेंथ की हिस्ट्री वही पीछे वाली और science and culture history, geography, काफ़ी मेजर पोर्शन हमारा कवर हो गया है। अब छः मार्च यानी संडे के दिन वही रिवाइज करना है, पुराना जितना भी है वो सब रिवाइज करते हुए जाना है। अब आगे बढ़ते हैं। अब आगे देखिए वीक एट में आपको क्या करना है। वीक एट की जब भी बात करेंगे तो आपको जो भी आपको लगता है इंपॉर्टेंट टॉपिक्स उनको कवर अप करना है, प्लस साइंस एंड टेक आपको यहाँ पे कर ले रहा है, तो पूरा पूरा चीज़ें आपको यहाँ पे कवर अप करनी है। अब देखिए यहाँ पर तक देखिए हमने क्या कर लिया, हमने पॉलिटी कर ली, हमने इकोनॉमी कर ली, हमने ज्योग्राफी कर ली, हमने एनवायरनमेंट कर लिया, हमने साइंस एंड टेक कर लिया और हिस्ट्री भी कर लिया, सी सेट भी कर लिया। ये हमारा फर्स्ट राउंड कंप्लीट हो गया सारे सब्जेक्ट्स का, यानी कि हमने केवल आठ हफ्तों के अंदर एक बार सिलेबस कंप्लीट कर लिया। और यहाँ पे आप देंगे फुल सिलेबस का मॉक। तो टेस्ट सीरीज भी हम लोग लॉन्च कर रहे हैं और कई प्लेटफॉर्म्स के साथ हम लोगों ने चीज़ें कवर अप कर ली हैं। तो टेस्ट सीरीज़ भी पूरा पूरा टेस्ट सीरीज़ का भी प्लान आ रहा है, तो बिल्कुल बेझिझक रहिए कि मॉक वगैरह कहाँ से करना है, क्या करना है, सब बिल्कुल हंड्रेड परसेंट क्वालिटीड चीज़ें हैं। जो ये मॉक्स होंगे वो वहीं से इम्पोर्टेड हैं जहाँ से विजन वगैरह टेस्ट बनवाते हैं, तो क्वालिटी एश्योरेंस मिलने वाली है हमारी टेस्ट सीरीज़ में। उसका प्लान जल्दी ही डिस्कस करूँगा मैं आपके साथ।
तो वीक नाइन पे आ जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए आपका, क्योंकि एक बार रिवीजन तो हो ही चुका है, मतलब एक बार कवर तो हो चुका है, तो अगर कोई टॉपिक आपको लग रहा है कि जैसे यहाँ पे हम लोग रख सकते हैं, जैसे वर्ल्ड हिस्ट्री है या फिर कोई और पोर्शन है जो कि हमारा मेन से स्पेसिफिक है, पर आप उसको चाहते हैं कि कवर करना है, कुछ छूट गया है, तो वहाँ पे यहाँ पे आप कर सकते हैं। और पॉलिटी का सेकंड राउंड रिवीजन यहाँ पे आप शुरू कर दीजिए। यहाँ पे देखिए चीज़ें क्या हो गई, पॉलिटी और इकोनॉमी का सेकंड राउंड रिवीजन एक बार सिलेबस कर लिया और यहाँ पे आप लोग क्या कर रहे हैं, सेकेंड राउंड रिवीजन कर रहे हैं। अब संडे टेंथ संडे है हमारा बीस मार्च को, इसमें आपको सी सेट को रिवाइज करना है। अब आगे बढ़ते हैं, इक्कीस तारीख को, इक्कीस से छब्बीस तारीख के बीच में यहाँ इकोनॉमिक्स और ज्योग्राफी का रिवीजन आप लोगों को करना है। अब देखिए, अब संडे के दिन आ जाते हैं। संडे के दिन सत्ताईस मार्च को, तो यहाँ पे आपको पुराना जो है जितना अभी तक पढ़ा है पूरा रिवाइज करना है। रिवीजन मोस्ट इंपॉर्टेंट है UPSC exam में। अब वीक ग्यारह पे आते हैं, अट्ठाईस से दो अप्रैल के बीच में, अट्ठाईस मार्च से दो अप्रैल ज्योग्राफी और हिस्ट्री रिवाइज कर लेंगे हम लोग। अब संडे के दिन आ जाते हैं तीन अप्रैल को, यहाँ पे रिवाइज करना है पुराना अभी तक का, प्लस सी सेट पूरा रिवाइज करना है। अब वीक ट्वेल्व पे आ जाते हैं, चार अप्रैल से लेके नौ अप्रैल के बीच में मॉडर्न हिस्ट्री, एंशिएंट कल्चर, यहाँ पे सेकंड राउंड में रिवाइज हो गई हमारी। अब यहाँ पे देखिए टेंथ अप्रैल के दिन रिवाइज करना है सी सेट प्लस पुराना जो भी हमारा अभी तक का था। और यहाँ पे मॉक्स आपको साथ साथ में संडे के दिन जो है मॉक्स भी लगाते रहना है ताकि आपका एनालिसिस होते रहे। वीक थर्टीन में देखिए इलेवन से सिक्सटीन अप्रैल दो हज़ार बाईस एंशिएंट कल्चर एंड अगर आपका कोई भी और चीज़ें रही हैं तो आप उनको वो कर लीजिए। अब संडे का फोर्टीनथ फोर्टीनथ जो संडे हमारा होगा सेवनटीन्थ अप्रैल को, यहाँ पे पुराना रिवीजन करना है और मॉक लगाने हैं। वीक फोर्टीन में जो अट्ठारह से लेके तेईस अप्रैल तक है तो उसमें जनरल रिवीजन करना है, बजट, इकोनॉमिक सर्वे और प्रीलिम्स स्पेसिफिक एमसीक्यूज़ जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के साथ साथ है वो आपको करने हैं। संडे पंद्रहवा संडे जो आपका है चौबीस अप्रैल दो हज़ार बाईस को, उसमें रिवीजन करना है पुराने वीक का और सी सेट आपको करना है। वीक पंद्रहवा जो है हमारा जो पच्चीस से तीस अप्रैल के बीच में, उसमें सी सेट पेपर पूरा पूरा रपटा लीजिए, पूरा बिल्कुल ख़त्म कर दीजिए इस हफ्ते में सी सेट। ऐसा धुआं दीजिए सी सेट को कि उसकी आंखों से पानी आने लग जाए और सी सेट जो है पूरी तरीके से डिमोलिश हो जाए और इस बार की सी सेट जो है आपके लिए हर्डल ना बने। अब देखिए एक मई से मॉक एनालिसिस करना शुरू कर दीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। वीक सोलहवें पे आ जाइए, सत्ताईस मई से लेकर दो से लेकर सात मई तक, इसमें पॉलिटी, इन्वायरमेंट, साइंस टेक का रिवीजन कर लीजिए। तीसरी बार रिवीजन कर चुके हैं अभी तक हम सिलेबस का। अब आठ मई दो हज़ार बाईस को मॉक वगैरह लीजिए और अपनी एनालाइज कीजिए वीकनेस। उसके लिए प्रीलिम्स ट्रैकर है वो हम लोग कैसे यूज़ करने वाले हैं वो बताऊंगा। वीक सेवनटीन में देखिए नौ से लेके चौदह मई तक यहाँ पे इकोनॉमिक्स और ज्योग्राफी के तीसरी राउंड का रिवीजन हो जाएगा। ठीक है, संडे के दिन वही मॉक और एनालिसिस। अब वीक एटीन पे जाइए, सोलह से इक्कीस मई यहाँ ज्योग्राफी और मॉडर्न हिस्ट्री का तीसरा राउंड रिवाइज हो जाएगा। अब देखिए संडे के दिन नाइनटीन्थ को ट्वेंटी मई दो हज़ार बाईस को, ट्वेंटी टू मई को फिर से मॉक वगैरह दीजिए और एनालाइज कीजिए।
ट्वेंटी थ्री से ट्वेंटी एट में मॉडर्न हिस्ट्री, एंशिएंट कल्चर्स, तीन, तीन राउंड रिवीजन हमारे कंप्लीट हो चुके हैं पूरे सिलेबस का। अब देखिए यहाँ पे देखिए संडे के दिन फिर रिवाइज करना है। अब 18 से 23 अप्रैल के बीच में आपको जनरल रिवीजन करना है, जैसा आपको लगे, जो भी आपको लगे, जो आपका बचा हुआ है अभी तक, अब मतलब फालतू टाइम बचा हुआ है, अब रिवाइज करना है हमें बस चीज़ों को। तीन राउंड रिवीजन हो चुका है। अब देखिए रिवीजन करना है पुराने का और सी सेट यहाँ पे रिवाइज करना है। फिर आपके पास सी सेट आ गया 25 से 30 अप्रैल के बीच में, ठीक है। यहाँ पे 1 मई को आपको क्या करना है, मॉक एनालिसिस करना है। अब 2 से 7 में फिर पॉलिटी वगैरह, एनवायरनमेंट वगैरह कर लीजिए। अब आ गया आगे का अंतिम दिन आने वाले हैं अब 29 मई 2022, यहाँ पे कंसोलिडेशन शुरू हो जाना चाहिए। और लास्ट के जो 30 से लेके 4 जून है ना, यहाँ पे आपका कंप्लीट रिवीजन हो जाना चाहिए। और 5 तारीख को तो भैया प्रीलिम्स है, तो प्रीलिम्स के दिन बढ़िया करके सोच आके बिल्कुल सिलेबस इतने बार कंप्लीट कर लिया, टेस्ट दे दिए, सब कुछ कर लिया, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर लिए, अब आपको कौन रोक रहा है। तो जाइए एग्ज़ाम को फोड़ के आइएगा बिल्कुल। आज के दिन ना जो 5 जून का एग्ज़ाम है उसको बिल्कुल फोड़ के आना है। तो मुझे लगता है ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी, और अगर पसंद आती है तो please like share and subscribe. और मैं बताना चाहूँगा कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के लिए समीक्षा सीरीज़ हम लोगों की है, तो वो उसकी रोज़ रोज़ एक वीडियो आ जाएगी। और अगर आप लोग ये शेड्यूल फॉलो नहीं कर पा रहे हैं तो मात्र फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ हम लोगों के निकालो prelims mentorship batch है, उसके हम लोग चार्ज कर रहे हैं। उसके अंदर कंप्लीट mentorship रहेगी, एक मेंटर असाइन रहेगा आप लोगों के लिए, जो आपको डेली के टारगेट्स अचीव करने में पूरा पूरा गाइड करता रहेगा कि कैसे आप लोगों को प्रिपेयर करना है और क्या आपकी चीज़ें रहने वाली हैं आगे। तो कंप्लीट mentorship रहेगी उसमें, प्लस नोट्स रहेंगे, प्लस रिवीजन Strategy रहेगी, एक मेंटर रहेगा, प्लस वर्चुअल लाइब्रेरी भी यहाँ पे हमने ऐड कर दी है इसके अंदर, जो 499 है उसमें एडिशनल 100 रुपये देके पर मंथ आप लोग वर्चुअल लाइब्रेरी भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो काफ़ी मतलब रीजनेबल कोर्स हैं और शायद आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छे रहेंगे। और, और हाँ, एक और अनाउंसमेंट लास्ट में कि टेस्ट सीरीज़ के लिए हम आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। 120 टेस्ट लगभग हम लोग आपको देने वाले हैं, वो भी बहुत ही रीजनेबल रेट्स में। तो उसकी अनाउंसमेंट जल्द ही होने वाली है, तो स्टे ट्यून। और मुझे लगता है ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही हो। अगर आप लोगों के मन में और भी कोई डाउट्स हैं तो टेलीग्राम पे हमारा चैनल है, आप IAS ऑफिशियल, आप उस पर ज्वाइन कीजिए और बेझिझक होकर क्वेरीज पूछिए। आपकी क्वेरीज हम लोग जल्द से जल्द आंसर करेंगे। ये भी मेजॉरिटी लोगों की डिमांड पर ये वीडियो है, तो आप लोग और भी किसी टॉपिक पे चाहते हैं तो डेफिनेटली कमेंट सेक्शन में पिन कीजिए, हम आपके क्वेरीज को जल्द ही रिजॉल्व करेंगे। जय हिंद, जय भारत।